हेलो डियर स्टूडेंट, पिछली वीडियो में हमने देखा था इंडियन नंबर सिस्टम आज हम उसे थोड़ा सा रिवाइस करते हैं, उसमें थे पीरियड, प्लेसेज, डिजिट इन, नंबर पिरियड में फस्ट पिरियड है, बन्स पिरियड, थाउजन पिरियड, लैक पिरियड, क्रोड पिरियड बन्स पिरिड में था बन्स टेंज हंड्रेड, थाउजन में आता है थाउजन, टेन थाउजन, लैक में होता है लैक, टेन लैक, क्रोड में होता है क्रोड, टेन क्रोड. फिर हमने देखा था इंडियन सिस्टम में कॉमस कैसे लगाते हैं, for example एक नंबर है हमारे पास 4987561. होते है हमारे पास period, places, digit and number. period में first period होता है ones period, second होता है thousand period, third होता है million periods. ones period में क्या होता है ones, tens, hundred. thousand में आता है thousand, ten thousand, hundred, thousand. million में क्या आता है million, ten million, hundred million. ones period में digit कितने होते हैं one, 10s period में digit होते हैं 2 100 period में digit होते हैं 3 1000 period में digit कितने होते हैं 4 10,000 में digit होते हैं 5 100,000 में digit होते हैं 6 Million में digit 7 10 million में digit होते हैं 8 100 million में digit होते हैं 9 तो आज का हमारा question है Insert the comma suitably and write the number name according to international system of numeration हमने कॉमाज लगाने है और number name write करने है किसके according international number system के according for example 98765434 सबसे पहले कॉमाज कैसे आएगा first कॉमा आएगा after three digits second कॉमा भी क्या आएगा after three digits international system में जो भी कॉमा आता है वो आता है after three digits इसको कैसे write करेंगे 98,765,434 दुबारा से देखते हैं 98,765,434 हमने आगे देखा fill in the blanks हमारे पास blanks दी हुई है जैसे first blanks है कितने लैक 100 million के ब्राबर होंगे 10 lakhs के ब्राबर होते हैं 1 million के तो अगर यहां पे 100 से multiple ही हो रही है तो इधर भी हो जाएगी यह क्या हो जाएगा 1000 lakhs is equal to 100 million अब देखने कितने लैक 10 क्रोड के ब्राबर होंगे जो 100 lakh है वो 1 क्रोड के ब्राबर होते हैं तो 1000 lakh इसके ब्राबर हो जाएगे 10 क्रोड के ब्राबर I hope आपको अच्छे से समझ आगी होगी आपने अच्छे से practice करनी है जो sum आपको दिये जाएंगे वो आपने अच्छे से करके देखनी है Thank you